Hello everyone! आज के lecture में हम लोग twisted ring counter जिसको हम लोग johnson counter भी कहते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे twisted ring counter को कुछ books twisted tail counter भी कहते हैं या twisted tail counter भी कहते हैं त्विस्ट टेल counter भी कहते हैं क्यों कह रहे हैं वह मैं भी आपको समझाता हूँ आपको याद है करने देखो आपको याद है मैंने आपको ring counter पढ़ाया प्रीविस लेक्च्चर में हमने अ कंप्लीट किया थीन लेक्चर्स में ने रिं-कांटर पर लगाए थे हैं वह तो यह तो कैशे अगर अगर 3 bit का बनाना है तो हमने 3 D इसको इन्पूट बना गर करके रख लिया था तो मतलब यह अगर में सिंपल बात करो तो यह हमारा क्या होगा यह क्यू है और यह वा novつकार के अपक्र सकीदिर्णक का उछका भी कि रहे हैं इसने बनाये था इसले सब्सक्राइब है और कुछ भुख तोड़ा सा अलग बह दो एंप बोल रहे हैं ऒुमारा और वहैं और मॉरिस मैंनों ने कुछ बात बोली है तो मैं आपको भी बता दूगा जोनसन काउंटर के बाहर मुझे क्या बोला है बट बेसिक आइडिया आप लग चुका है जोनसन काउंटर बोलो एक बात है यह ऐसा ही है तिक है जो मैंने आपको दिखाया है अच्छा जी अब देखो यह काम कैसे कर रहा है मतलब ही क्या आउटपुट दे रहा है क्यों बना रहा है हम इसको वह मैं आपको दो मिंट में क्लियर करता हूँ देखो भी आराम से यह कैसे आउटपुट देगा वह एक बार हम चेकी कर लेते हैं यह हमारा A हो गया यह B हो गया और यह C हो गया तो A, B और C इनिशल स्रेट आप मानलो 0,0,0 तो अब कर क्या रहा है जो C का आउटपुट है बस वह इसका इंपुट बना बैठा है लेकिन उल्टा है और A का जो आउटपुट है वह B का इनिपुट है जो B का आउटपुट है वह C का इनिपुट है तो मतलब और D फ्लिफलोप ऐसा रहे तो मतलब जैसा हम इनिपुट देंगे वैसा आउटपुट आना तो बस चुप चाप से ऐसी बात करो यह 0 होगा I think आप खु इस बढ़े यह 0 बन के इधर क्योंकि उल्टा जाना है और यह वाला वन इधर यह 0 बन के जाएगा उसके बाद फिर फाइनली क्या होगा यह 0 बन के इधर जाएगा यह 0 इधर मतलब जासे शुरूए तो बहां पे आ चुके है तो कितने state इसमें आ रही है एक दो तीन चार तो फाइदा से थोड़ा सा फाइदा हुआ है, फाइदा इन दे संस हमारे पास जो रिंग काउंटर होता था था तीन बिट का उसमें वह मौड 3 बनता था लेकिन यह मौड 6 बन रहा है, अच्छा जी तो थोड़ा थोड़ा क्लियर हुआ है, तो थोड़ा और समझा देता हूं तो पहले तो इस चीच को आप राम से नोट डाउन करो, कैसे चल रहा है वो आपको आप समझ में आ चुका होगा अच्छे से, और बिल्कुल बेसिक आइडिया से देखने कि अगर आपको कुछ नहीं पता कैसे चलाए करते थे, वो आपको यादार होगा, उससे भी मैं आप को दिखा देता हूँ है ना, जैसे देखो, आप यहां लिखो QA, यहां QB और यहां QC, और यहां में लिखते हैं QA+, यहां QB+, और यहां QC+. तो आप पहले मुझे ज़रा यह समझाओ, QA+, क्या होगा, फिक है, let me take another slide, आप ज़रा मुझे फटा-फट से यहां पर बताओ, QA QA+, क्या होगा, मतलब next state QA, A की next state क्या होगी, obviously बात है भी D, यहां तो यह D input क्या यादा है, यहां पर यहां पर करेक्टिक एक्वेशन, प्लीज याद करो, QA+, विल बीकल तो DA, जो आप A flip-flop में D दोगे, वो होगा, अब D क्या है भी, फटा-पर चेक करो, D क्या है भी, QA, यही जो QA है, जो A का output है, वो ही D बना बैठा यहां पर, यहां पर तो यह नज़रा रहा है, QA, और QC+, क्या नज़राता है, बही, देखो, राम से बठाफट, यह होगा QB, क्यूकि QC+, will be equal to D, और D का यहां पर यहां बार-बार समझारों, और क्रेक्टिक एक्वेशन देखर क्या हो, मैं आपर टाइम पर पास नहीं कर सकता, DC और DC will be equal to what QB, तो बस उसके साब से हम आंसर निकाते जल जाएंगे, आप देखलो जैसे अगर हमने भर रखा होगा, 0000, 001, इस से, इस मेथड से क्या होगा न, हम सारी स्टेट्स निकाल पाएंगे, कैसे हमारे पास क्या-क्या आ रहा है, देख्या है, तो 101, 110, 111, तो 0000 की बादरी सेट क्या होगा, यह C इधर, इसका उल्टा इधर जाएगा न, तो सीधे सी बात आप समझ पार होगे, 100, 00, तो यह दोनों 0 तो आगे आई जाएंगी, और यह 0 जो होगी, यह 1 बन के आजएगी, अच्छा, यह वाला 1 जो होगा, यह 0 बन के आजएगा, और यह 2 0 आगे शिफ्ट हो जाएंगी, तो 0000, उसके फिर यह 1 बन के इधर जाएगा, तो 101, I hope आप समझ पार होगे, इन दोनों का आप इधर शिफ्ट मार दो, एक राइट शिफ्ट मार दो, इसको उठा करके इधर लगा दो, बस कुछ नहीं करना, तो मैं ऐसे समझ जाता हो आपको देखो, 0011 है न, तो 01 यहाँ पे 01 हैस्ट उठा करके लिख दो, और इस 1 का उल्टा करके आगे चिफका दो, तो मतलब यहाँ 0 चिफका दो, यह 1 0 था, तो यहाँ 0 चुप चाप से लिखो, इस 0 को उल्टा करके यहाँ चिफका दो, यहाँ पे यह देख लो, भई 1 0 है, तो चुप चाप से 1 0 लिखो, और इसका उल्टा करके यहां चिपका दू ये देख लो भी candle one है तो 0 अब इससे फाइदाए क्या होगा अब मैं पड़ा-फN से नاخosaur जो you can say counting लूप और वो सब मैं बड़ी जल्दी द eyelinerि gets पा हूंगा ह् समझा देता हूं कहा‌ASE हम लोग कहाँ जा रहे तो देख нашем 0000 से शुरूँ करा आगली स्रेट आएगे जी 100 100 total कि आगे देखो भी कि से सफंद कॉन से आई है के बद कॉन से Satya a1 त्रिपल न कि अगली कॉन से आईए 01 0 double 1 के बद कॉन से नहेंrogen है 0, 0, 1 चाहरा जिस गुद नशाए रहे जी 400 अब कौन कौन सी स्ते रहे ज़िए देखो भई टो टल आपको पता भी आठ स्टेट होईगी तो दो स्टेट रहे ज़िया है उनको लिख लो भी है यहापी तो छे श्टेट मैंने कवर करी हैं तो मॉट 6 कांटर हो गया तो दो स्टेट बच गए है कॉन सी दो बच गए है यह बच गए है 101 के बाद आप आजाते है पर देख लो पर 010 से कहा जाते है यह यह गोंगते रहूँ है ऐसे बटक रहे हो तो डरेकली इंडरेकली यहीं से देखकर के आपको समझ में आएगा कि यह जो है हमारा self-starting तो नहीं बना self-starting तो यह नहीं बना देखते ही आपको समय आ रहा होगा मेरे ख्याल से मुझे इसमें ज्यादा बोलने की जूरती नहीं है आपको देखते ही clear हो रहा होगा क्योंकि यहां पर अगर आप फस गए वंजीरों पर फस गए बाइ चांस तो फिर यहां से आप निकल नहीं पाओगे इसमें घुमतर होगे अपनी काउंटिंग लूप में वापस नहीं आ पाओगे है ना तो मतलब हर एक स्टेट से आप काउंटिंग लूप में आ सको यह self-starting होता था पर यह self-starting नहीं बना चलो तो कैसे बनाए वह मैं भी थोड़ी दिर में आपको समझाओगा बट बेसिक आइडिया मैं सिर्फ आपको दे रहा और कुछ नहीं कर रहा क्लियर हो गया अच्छा अब जो बेसिक बात हमने सिखी है वह क्या सिखी यहां पे कि आपके पास अगर mod 3 है तो आप क्या कहोगे अगर आपके पास 3 bit का twisted ring counter है तो उसमें कितनी states होएंगी जी 2 into 3 that is 6 states होएंगी और साथ साथ अगर मैं आपको बोलू 3 bit का आपके पास ring counter है ring counter है तो उसके अंदर कितनी states होँगी only 3 states होँगी यह I think आप लोग अपने अपसे guess कर पा रहे होगे यह multiply by 2 मैंने बहुत जल्दी लिख दिया क्यों लिख दिया क्योंकि इतना तो आपको देखते हैं समझ में आ रहा है कि यहां पे 6 state हैं 3 bit में तो क्या 4 bit के twisted ring counter में 8 state आएंगी अगर मैं इस बात को प्रूव करेगा तो मैं बोल दूँगा कि हाँ ठीक है multiply by 2 यह होता है आपके मन में यह भी आ सकते था ना कि सर बाइचांच 6 आगी हो क्या पता चार वले में दिखाओ तो मैं पहले आपको एक pattern की पेचान कर रहा हूं यहां पर चल क्या रहा है फिर मैं आपको बता दूँगा कि multiply by 2 क्यों हुआ है pattern की पेचान कर देखो भई आगर आप 000 से शुरू करते हो तो क्या कर रहा हूं अगली state के आ रही है रहा है यह 100 के जा रहा है इतर लगा दिया यह या दा रहा होगा है फिर वही बात है प्रिपल बन जाएगा। पिर दुनों तो 1 थे ऐए‌गे और ये जिरो बन जाएगा। तो वापस वहीं पर आ रही हो। तो यहां से यहां आ रहরे होँ वापस। तो चल क्या है समझ रहे हो। एक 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 बारी स्टेट में 11 बढ़ रहा है, तो मतला आप 000 से शुरू करते हो, आगली स्टेट 100 आती है, एक बढ़ गया, फिर एक वन और बढ़ जाएगा, फिर एक बढ़ जाएगा, जब तुम ट्रिपल यह जाओगे फिर 11 घटाओगे, फिर 011, फिर 001, और फिर finally 0.00 सम्धम्हा रहा है, पहले एक भी 1 नहीं था, उसके फिर एक 1 आया, फिर दो 1 आया, फिर तीन 1 आया, फिर दो 1 ओगे, फिर एक 1 होगे, और फिर वापा सीदर आ गया। तो इसलिए अब आपको समझ में आ रहा होगा, यह ऐसे चलेगा, अब 4-4 का दिखा हूँ, मैं बनाने की भी जूरत नहीं है, या चलो मैं एक बार बना कर दिखा देता हूँ, फोर में तो बात वही आनिया गुमा फिरा करके है, तो कुछ भी नहीं, चार लग जाएंगे बस इसको उठा करके इधर ले जाना, इसलिए ट्विस्ट हो है, इसलिए ट्विस्टे टेल काउंटर इसको कहते है, तो इस तरीक से चल रहा है, तो इस इस डाइगराम को यह अगर आप SR flip-flop मानना चाहते हो, यह SCAR, यह SCAR, यह SCAR, तो इसकी बजाए आप इनको D भी मान सकते सकते हैं, मतलब D से भी मैंने आपको दिखाया था, तो D की भी कहानी कर सकते थे, तो यह मैं आपको प्लीस, मैं टाइम विस्ट नहीं करना चाहता है, मैं आपको हमवक में चोड़ रहा हूँ, यह Q, यह Q बार होगा, यह Q, यह Q बार होगा, यह Q यह Q बार होगा, और यह Q, तो आप प्लीज अपने आप कर सकते हो मेरे को ज्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए इससे कनेक्ट इससे कनेक्ट और फाइनली यह इससे कनेक्ट हो गया और यहां पर जो क्लॉग होईगी वह आप साथ साथ दिखा देना उसमें क्या परिशानी है आपको क्लॉग के दिखा दो यहां पर भी आप क्लॉग दिखा सकते थे कोई बात है गंदा हो जाए गड़ा अगर अलग कलर से दिखा हूं थोड़ा अच्छा लगेगा आपको हाँ जी पॉस्टिवेस्टिगर मान लेते हैं जैसे आपका मन करें आप ऐसे चला लो और यहां पर हम इसको भी पॉस्टिवेस्टिगरी मान लेते हैं डी से दिखाना काफी असान था चार बिट का ऐसा से दिखाना भी असान ही था को ज्यादा मुश्किल तो नहीं था बट वही बात है इसको अनिलाइज करने बैठ होगे थोड़ा सा टाइम हमारे को ज्यादा लग जाएगा और मैं यहां पर टाइम वेस्ट एक्चुली करना ने चाथा तो आप सिंपली क्या बोलोगे क्यू भी क्यू भी क्यरेक्टर्स्टिक इक्वेशन आपको आनी चाहिए क्या करना है क्यरेक्टर्स्टिक इक्वेशन आप लिखो जाएगा आपको एक्वेशन आप लिखेंगे sr flip-flop की जो भी क्या लेकर के आओगे जैसे मैं बी flip-flop की कहानी करता हूँ B flip-flop की तो S जो होगा that will be QA R जो होगा वो QA बार होगा बस आप value पूट करके answer निकालने है मैं ज्यादा बोलके आपके साथ यहां time-based नहीं करना चाहता आपको characteristic equation लिखने है S-A-R flip-flop की और B flip-flop की मैंने कहानी करी है ऐसे ही आप C की, D की सब की कहानी कर सकते है जो आपने flip-flop लगाए है ठीक है जी I hope समझ में आ रहा होगा और उसके बाद बस characteristic equation लिखने के बाद आप final values देखते चले जाओगे और आपके परसान सा राता चला जाएगा बात वही होनी है बार-बार बोलके मैं टाइम इस नहीं करना रहली इतना जादा हमारे को कुछ नहीं जूत नहीं है और यह सब से आप खुछ से जानते भी हो आप कर भी सकते हो तो circuit paper में आजए तो आपको परशान नहीं हो कि सर यह क्या आ रहा है यह भी twisted ring counter है और कुछ नहीं है तो चाहिए ऐसा से बना रखे यह मैंने d से बना रखे और verify मैंने बार-बार बशा रहा हूँ आपको home work में दे दिया आप आपने आप करेंगे इसको verify अब यह बहुत easy है मैं इसको फटा-फट से कर जाओंगा आउट्पूट इंपूट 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 इससे सिधा बना हुआ तो मैं सिधा-सिधा इसमें ज्यादा time pass नहीं करूँगा direct मैं आपको बता सकता हूँ जैसे यहां पर इसको मानलो आप A इसको मानलो B, इसको मानलो C, इसको मानलो D ठीक है जी तो अब आपने क्या लिखा होगा वो मैं आपको अगली स्लाइड पर समझा देता हूँ जरा तो लेट मी टेक अनदर स्लाइड हाँ भई तो क्या रहा होगा भई तो QA, QB, QC, QD initially अगर आप लेकर के चले हो सारे zeros तो अगली स्टेट्स के आएँगी चलो मैं इदर लिखे तो QA+, QB+, QC+, QD+. तो यहाँ पर देख लो भई QA, यहाँ पर हम सारी वैलोस पदालों भर लेते हैं दो मिन्ट लगेगा 0010, 0011, 0011, 0011, 0011, 0011, 0011, 0011 उसके बाद 0000, 0011, 0011, 0011 0011, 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 0011 जो एक्चिली मैं जणरली साइलेंट पे रखता हूं आज कुछ इंपोर्टेंट काम था कुछ कॉल आने इसलिए मैं रखा था तो इसलिए आपको पता है बही दी ए होगा यह होगा जी डीवी यह क्या क्या होगा जी डीवी फट लो अब फट आ पतादो दीए देखके वह रखे क्या है बार है क्योडी बार आचा यह क्या है बी डी आपको देखते दिने जरा रहा है अ च्छा आप प्लीज आगे जाद मुझे बोलाँ चाहिए एक एक पकड़ पकड़ के लान अर्च कुछ अब आप समझ चुके हो, तो QB+, क्या होगा, जो QA है, वही आएगा QB+, अगली स्टेट जो होगा, वही बात, जैसे QA, QB, QC, QD है, तो 0000 है, तो अगली स्टेट क्या होगी, ये तीनो जिरो उठाकर के जिपका देना, और इसका बार उठाकर के इधर ले आना, बस वही काम, जैसे अभी करते आ रहेते, बिल्कुल सेम काम है, मेरे को ज़्यादा बोलना है ने चाहिए, बट वही बात है, रिकॉर्डिट सेशन है, तो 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 इतना बोलने के जूरती नहीं होनी चाहिए, अच्छा, अब बस आप ये चीज़ देख लिया है ना, बस अफट-फट से भरते चले जाएंगे, तो बस इस 0 का उल्टा मतलब 1 यहाँ आएगा, बाकि ये 3 0 यहाँ पर चिपका देना, उसके बाद फिर ये 3 0 यहाँ पर चिपका देना, और इस 0 का उल्टा 1 यहाँ चिपका देना, इस 0 का उल्टा 1 यहाँ चिपका देना, इस 0 का उल्टा 1 यहाँ अच्छा जी, उसके बाद फिर, इदरा जाओ, यह क्या होगा भी 011 यहां चिपका देना, और इस 1 का उल्टा यहां चिपका देना, 0 double 1 यहां चिपका देना, इस 1 का उल्टा 1 यहां चिपका देना, 1 double 0 यहां लिख लेना, और इस 0 का उल्टा 1 यहां लिख लेना, 1 double 0 again यहां लिख लेना, और इस 1 का उल्टा 1 यहां लिखा लेना, समझ रहे हो, कुछ भी नहीं हो रहा है, टाइम पास है भिल्कुल, आच्छा अब आप समझे रहे हैं यहां चुल देख बाइख़ए यहां और इसका OUT Làm गिहां लुद्दि लुद्ध, से भूण제Tradee ससी आख यह, शीप कैसे यहां साहे हैं। फिर उसके बाद क्या करेंगे फिर वही बाद डबल वन जिरो यहां चिपकाएंगे और इस वन का उल्टा जिरो यहां चिपका देंगे फिर ट्रिपल वन वाली कहानी आ जाएगे ट्रिपल वन और उसके जिरो का उल्टा वन यहां चिपका देंगे ट्रिपल वन और यहां पर चार जिरो से शुरू करेंगे अगली स्ट क्या입니다 कि वन ट्रिपल जीरो के बाद क्वोन से आई यह जी स्टेट डबल वन डबल जिरो अच्छा वाद फिर डबल ़न डबल जीरो से अगली कॉंसे से आएगी जीरो ट्रिपल वन जीरो के बाद देखो भी अगली से कॉंसे नजर आ रही है फोर टाइमस वन ओ टाइम वन से अगली कॉंसे टेट नज़ आएगी 0111 0111 के बाद कॉंसे टेट नज़ आएगी 001 वो तो आपको पता है एक एक वन घटता जाना था अच्छा जी 001 के बाद कॉंसे टाएगी 001 आएगी बिना देखे मैं ने लिख्या और मैं आपको चेक भी करा देता हूँ 001 के बाद यह देख लो भी 001 आएगी और फिर 001 के बाद फाइनरी यहां पर आ जाओगे तो यह आठ तो यह काउंटिंग सीक्वेंस है यह मॉड़ेट काउंटर हो गया ठेक है? I think समझ पा रहे होगे और जो स्टेट समने इंक्लूड नहीं करी है मैं वहां से शुरू हो जाता हूँ तो देख लो भई 4x0, 0001 आ गया है 0010 नहीं आया 0010 यहां पर कहीं नहीं आया तो उसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ तो अब मैं बीन देखे लिखोंगा 0010 था इसका यहां पर उन चिपक जायेगा और फिर फ़ाइनली लेगा 12 3 4 5 6 7 और अठीज स्टेट हमारी यही होंगे न तो एक और आएगी आठीत यहां धान था टो यहां चुँरो यहां हो और इसको जिपका दो और फिर फाइनली आप चक कर सकते हैं पर आओगे तो पुंगिए तो दो 8-8 की लूप बन रही है बास और कुछ नहीं तो फाइन लिए तो मोड़ेट काउंटर रही है और कुछ नहीं और इसकी मेने स्टेट सापको बना कर दिखाई थी और यह आपको चला कर कर दिखाया था क्लिरली यह सेल्फ रुर्निंग रही है अपको सकता था अच्छा इसकी बास पेर हमने यह प्रूफ आपको दिखाया और त्री बिट का त्विस्टी टेल काउंटर दिखाया उसमें 6 स अच्छा यह आपको याद ही था है ना तो यह देख लो कि तीन में ऐसे एक एक वन बढ़ता गया था फिर एक एक घड़ता चला गया था तो ऐसे ही हमने फोर बिट का आपको दिखाया धंग से आप देख पा रहे होगे कैसे बनाना यह मैंने होंवर्क में छोड़ दिया आप यह समद्पा रहे होंगे चार जूरे से पने शुरू कर आप अपने करके वन बढ़ा है यह देखो भई आराम से एक पर आगए ना चार वन ऑगया उतके प्ला और फिर लुक्ष उपने जछे लए था और तो आप देख पार होगे आपने आप से यह आठ यिए आत स्टी त तो फिर एक एक करके घटा रहे हो, तो चार की बाद फिर तीन पे आओगे, दो पे आओगे, एक पे आओगे, तो तीन स्टेट और लग जाएंगे, और फाइनली वापस महीं आ जाओगे, तो आठ स्टेट है, बस और जादा मेरे ख्याल से मझे बोलने जो तो नहीं है, तो फाइनली एक एक करके एक करके ャँवन घटेगा, तो फाइनली एक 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 करके आओगे, पांच वन से पच्छेगा, तो फाइनली हमारी वापस है चार जाएंगे, और फिर फाइनली हम वापस ही आजाएंगे, common sense की बात, थोड़ा सोच के देखो तो जार कुछ ही भी कर रहे हैं उसका answer मैं अगले lecture में दोंगा अभी ज्यादा बोलके मैं आपका time-based नहीं करना चाहता क्योंकि ऐसे लंबे lecture बनेंगे उसका को फायदा नहीं है तो छोटा-छोटा keep it simple ज्यादा अगर आपके पास n bit twist tail counter होगा तो हम क्या कर सकते हैं उसमें कितनी states होएंगी 2 into n states होएंगी और क्यों 2 से multiply कर रहे हैं वह आपको बहुत अच्छे से समन में आ चुका होगा अच्छा इसका symbol कई बारी paper में क्या करेंगे देखो भी यादा रहा है आप जैसे 3 bit का shift register दिखाते थे यह s in होता था और यह s out होता था और यह होता था जी clock ऐसे दिखाया करते दम symbol तो ring counter के लिए मैंने क्या दिखाते है बस s out को s in बना दिया था अब आप क्या करो आप जो s out आ रहे है न उस पे not gate लगा करके इसके साथ ऐसे join कर दो तो यह हो जाएगा जी symbol for twist tail counter logical symbol ठीक है तो इसमें भी आपको बोल सकता है कि आफ्टर 3 clock pulses output will be what है तो आप क्या बोलोगे कि सर यह तो twisted rate counter हमारों को पता ही था तो हम पटापट से क्या कर सकते 0000 से शुरू करेंगे after one clock pulse 100 नजराएगा after another clock pulse 110 नजराएगा after another clock pulse 111 नजराएगा after 3 clock pulse नजराएगा तो एक दो तीन आफ्टर 3 clock pulse 111 होगा after 4 clock pulse नजराएगा तो आप क्या बोल देते है जीरो डबल वन होगा after 5 clock pulse नजराएगा जो पूछेगा भी वो मेरे खाल से तुम मैं चोर हो जो क्यों एनफ बड़े जिल्दी आ और बड़े राम से आप इस सब जीजों का आंसर कर पाऊ गएगा तो यहां से यह 1 बन के जाएगा तो यह 0 उदर आ जाएगा यह 0 इधर आ जाएगा पिसे देगा एक क्लाकफ की बाद देना दिना दिना देडाए गा फिर दो क्लाक क्लोंक पल्स, एक तो 4 क्लोंक पल्स tranterior प्रभिक बाद हरा है अर्फर 4 क्लोंक की गसिता है थे समें बोट नक्या हो नहीं पी oc मेरे तुरिस टेटल कांटर के क्लिर हो चुके हैं मैंने लॉजिकल डिएगराम वो सब दिखा दिया है कुछ और इसके बाते हैं और जो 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 जोंसन कांटर है एकडिक क्या है महोरिस मैंनो की किताब क्या कह रही है न तो वह एक बार आपको बस शो कर देता हूं फिर अगली सेल्फ स्टार्टिंग नहीं बना है, तो सेल्फ स्टार्टिंग इसको कैसे बनाना है, वो भी थोड़ी थोड़ी बाते में आगली लेक्चर में कर लोगा, ठीक है, ठीक है, थैंक यू सो मुच, बाबाइ,